प्रश्न, विधान परिषद में कितने सदस्यों को राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है? आपका ऑप्शन है ए ट्वेल्व, बी सिक्स, सी विधान परिषद के कुल सदस्य का एक बटा छः, डी विधान परिषद के कुल सदस्य का एक बटा बारह। आपका सही उत्तर है विधान परिषद के कुल सदस्यों का एक बटा छः। प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा स्तंभ उसका अंतिम व्याख्याता है? आपका ऑप्शन है ए कार्यपालिका, बी विधायिका, सी न्यायपालिका, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर है न्यायपालिका। प्रश्न, नगर प्रशासन का कौन सा प्रकार बड़े शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करता है? आपका ऑप्शन है ए नगर पंचायत, बी नगर पालिका परिषद, सी नगर निगम, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर है नगर निगम। प्रश्न, इनमें से कौन सा संविधान संशोधन वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी से संबंधित है? आपका ऑप्शन है ए 101 वा, बी 118 वा, सी 257 वा, डी 44 वा। आपका सही उत्तर है 101 वा। प्रश्न, निर्वाचक नामावली को सामान्यतः किस रूप में जाना जाता है? आपका ऑप्शन है ए चुनाव गणना, बी मतदाता सूची, सी चुनाव सूची, डी सीरियल सूची। आपका सही उत्तर है मतदाता सूची। प्रश्न, राज्यसभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? आपका ऑप्शन है ए 270, बी 260, सी 250, डी 280। आपका सही उत्तर है 250। प्रश्न, भारत के संविधान में आपातकाल का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? आपका ऑप्शन है ए ब्रिटिश के संविधान, बी भारत सरकार अधिनियम 1935, सी आयरलैंड के संविधान, डी जापान के संविधान। आपका सही उत्तर है भारत सरकार अधिनियम 1935। प्रश्न, भारत के संविधान का कौन सा भाग वित्त, संपत्ति, अनुबंध और वादों से संबंधित है? आपका ऑप्शन है ए भाग 12, बी भाग 9, सी भाग 10, डी भाग 8। आपका सही उत्तर है भाग 12। प्रश्न, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में संपत्ति के अधिकार का उल्लेख है? आपका ऑप्शन है ए अनुच्छेद 301 ए, बी अनुच्छेद 300 ए, सी अनुच्छेद 300 बी, डी अनुच्छेद 301 बी। आपका सही उत्तर है अनुच्छेद 300 ए।
प्रश्न, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से अनुच्छेद इक्यावन मुख्यतः राज्य के नीति निर्देशक तत्व से संबंधित है जो कि भारतीय संविधान के में दिए हुए हैं। आपका ऑप्शन है ए भाग दो, बी भाग तीन, सी भाग चार, डी भाग पाँच। आपका सही उत्तर है भाग चार।